हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है कंपेयर विथ योरसेल्फ या फिर compete with yourself. Friends, आप में से कितने लोग हैं जो हमेशा खुद को दूसरों से कंपेयर करते रहते हैं? लगभग हम सब। जी हाँ फ्रेंड्स, हम सब ऐसे ही हैं। हम सब हमेशा अपने आप को हमेशा दूसरों से कंपेयर करते रहते हैं, हमेशा अपनी लाइफस्टाइल को दूसरों की लाइफस्टाइल से, अपने मार्क्स को दूसरों के मार्क्स से, अपनी सैलरी को दूसरों की सैलरी से कंपेयर करते रहते हैं। इवन हम बच्चों को भी दूसरों बच्चों से कंपेयर करते हैं। क्या आपको लगता है ऐसा करना सही है? जी नहीं फ्रेंड्स, ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर आप अपनी लाइफ में सक्सेसफुल बनना चाहते हैं तो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने अंदर ऐसी क्वालिटी डेवलप करें जिसमें आप खुद को खुद से ही कंपेयर करें, हमेशा अपने आप से ही कंपेयर करें। हमारा ध्यान इन बातों पर कभी जाता ही नहीं है कि हम किस तरीके से अपने आप को हमेशा दूसरों से कंपेयर करते रहते हैं। ये एक बहुत ही रेयर क्वालिटी है और ऐसी क्वालिटी सिर्फ कुछ ही लोगों में होती है, और जिन लोगों में ये क्वालिटी होती है वो डेफिनेटली ही अपनी पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ में सक्सेसफुल बनते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको यही एक्सप्लेन करूंगी कि अगर आप अपने अंदर ये क्वालिटी डेवलप कर लेते हैं जिससे आप हमेशा अपने आप को अपने आप से ही कंपेयर करते हैं या फिर हमेशा आप खुद से कम्पीट करते हैं, तो उससे आपके क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे। तो चलिए आगे की वीडियो में देखते हैं कुछ ऐसे ही benefits. Now the benefit number one is build positive attitude. Friend, अगर आप हमेशा खुद को दूसरों से कंपेयर करेंगे तो आपके अंदर एक नेगेटिव एटीट्यूड बनता जाएगा। आपके अंदर हमेशा जेलसी की फीलिंग डेवलप होगी। आप हमेशा खुद को दूसरों से कम समझने लगेंगे। आपका ध्यान हमेशा यही रहेगा कि मेरी लाइफ उसकी जैसी क्यों नहीं हो सकती, मेरे पास ये क्यों नहीं हो सकता, मैं उसकी तरह क्यों नहीं बन सकता। आपका ध्यान हमेशा सिर्फ इसी चीजों पर रहेगा, जिसकी वजह से आपके अंदर नेगेटिव एटीट्यूड बिल्ड होता जाएगा। और अगर आप अपने अंदर ऐसी क्वालिटी डेवलप करते हैं जिसमें आप हमेशा खुद को खुद से ही कंपेयर करेंगे या फिर खुद से कम्पीट करेंगे, तो आपका एटीट्यूड हमेशा अपने लिए पॉजिटिव रहेगा, आप हमेशा पॉजिटिव ही रहेंगे। इसमें होगा ये कि बजाय दूसरों पे ध्यान देने के, बजाय दूसरों से कंपेयर करने के, आप हमेशा अपनी वीकनेसेस को पहचानेंगे, अपनी वीकनेसेस को ध्यान में रखते हुए उस पर काम करेंगे और अपनी वीकनेसेस को अपने स्ट्रेंथ में कन्वर्ट करेंगे, जिससे आपके अंदर एक सेटिस्फेक्शन की फीलिंग आएगी और आपके अंदर पॉजिटिव एटीट्यूड बिल्ड होगा। Now the benefit number two, Benefit number two is overcome your weaknesses. Human nature generally यही होता है कि हम हमेशा अपने वीकनेसेस से दूर भागते रहते हैं, या फिर कोई कभी हमें हमारी कमियों का एहसास दिला दे तो हमें सुनने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, या फिर हम खुद ही अपनी कमियों से, अपनी वीकनेसेस से दूर भागते रहते हैं, उसे नजरअंदाज करते रहते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप अपने अंदर ऐसी क्वालिटी बिल्ड करते हैं कि आपको हमेशा खुद से ही कम्पीट करना है या अपने आप को अपने आप से ही कंपेयर करना है, तो ऐसे केसेस में आप कभी भी अपने वीकनेसेस से दूर नहीं भागते। इवन आप अपनी वीकनेसेस को आइडेंटिफाई करते हैं कि आपके अंदर क्या क्या कमियां हैं और आप ये सोचते हैं कि मैं उस कमी को कैसे दूर कर सकता हूं, अपने वीकनेसेस को, अपने वीकनेस को कैसे स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर सकता हूं। तो इसमें सबसे बड़ा प्लस पॉइंट आपका यही होता है कि आप अपनी वीकनेसेस को आइडेंटिफाई करके उसे दूर करने की कोशिश करते हैं, उस पर काम करते हैं कि आप अपनी वीकनेस को कैसे दूर कर सके और उससे कैसे स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर सकें। फॉर एग्जाम्पल, हमारे साथ जनरली होता ये है कि अगर हमें कोई सब्जेक्ट टफ लगता है तो हम ये सोचते हैं कि हम उस सब्जेक्ट को लास्ट में पढ़ेंगे, क्योंकि हमेशा हमारे हमारे मन में उसके लिए डर रहता है, हम हमेशा उस सब्जेक्ट को पढ़ने से डरते हैं, तो हम ये सोचते हैं कि हम उसकी प्रिपरेशन लास्ट में करेंगे। पहले हम यही सोचते हैं कि जो सब्जेक्ट हमें ईजी लगता है या जो सब्जेक्ट हमें अच्छा लगता है हम पहले उसे ही कर लेते हैं। लेकिन अगर आप अपने अंदर ये क्वालिटी डेवलप कर लें और आप ये सोचें कि नहीं, मेरे इस सब्जेक्ट में पिछली बार कम मार्क्स आए थे और मुझे ट्राई करना है कि इस बार मुझे उस सब्जेक्ट में इससे ज्यादा मार्क्स लाने हैं, आप अपने अंदर एक टारगेट सेट कर लें कि मुझे इतने मार्क्स इस बार लाने हैं, तो आप बजाय उस सब्जेक्ट से दूर भागने के उस पर ज्यादा वर्क करेंगे, उस पर ज्यादा ध्यान देंगे और आप बजाय आप उस सब्जेक्ट को आखिरी में पढ़ने के आप उस सब्जेक्ट को पहले पढ़ना प्रेफर करेंगे, उस पर ज्यादा मेहनत करेंगे, ताकि आप ये सोच सके कि पिछली बार मैंने इतने मार्क्स लाए थे और इस बार मुझे किसी भी तरीके से अपने आप से इतने मार्क्स लेकर आने हैं। बट इसके लिए बहुत ही जरूरी है कि आपकी थिंकिंग ये होनी चाहिए कि मुझे खुद से कम्पीट करना है और खुद का बेटर वर्जन क्रिएट करना है। तो ये थी हमारी बेनिफिट नंबर टू। अब हम देखते हैं benefit number three. Benefit number three is become highly focused person. जब भी हम अपने आप को दूसरों से कंपेयर करते हैं तो हमारा जो ध्यान है वो हमेशा दूसरों पर रहता है, बजाय अपने आप पर ध्यान देने के, बजाय अपने आप की कमियों पर वर्क करने के, हम हमेशा दूसरों की कमियां निकालते हैं, दूसरों की लाइफ में इंटरफेयर करने लग जाते हैं, दूसरों के पास क्या है, हमारे पास क्या नहीं है, हमारा जो ध्यान है इसी सारी चीजों पे रहता है, जिससे हमारा जो फोकस है वो अपने आप पर से हट के हमेशा दूसरों पर रहता है, जिसकी वजह से हम अपने आप पर, अपने एम पर प्रॉपर तरीके से फोकस नहीं कर पाते, अपने काम में प्रॉपर तरीके से कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं।
अगर आप ये सोच लें कि मुझे अपने आप से अपने आप को कंपेयर करना है, खुद से कम्पीट करना है, तो ऐसे केसेस में आप एक हाईली फोकस्ड पर्सन बन जाते हैं। क्योंकि ऐसे केसेस में बजाय आप दूसरों को देखने के, बजाय दूसरों से कंपेयर करने के, आप अपने काम पर ध्यान देते हैं, अपने आप को बेटर बनाने पर ज्यादा ध्यान देते हैं। आप अपने आप के लिए एक टारगेट सेट करते हैं। आप दूसरों ने कितना टारगेट अचीव किया ये देखने की बजाय आप अपने लिए बाउंड्री सेट करते हैं, अपने लिए टारगेट सेट करते हैं कि मैंने पिछली बार इतना टारगेट अचीव किया था और मुझे इस बार इतना टारगेट अचीव करना है। तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट यही है कि आप जो है अपने एम पर फोकस्ड रहते हैं, आपका कंसंट्रेशन लेवल बढ़ता है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है और आपका जो है स्ट्रेस लेवल कम होता है। क्योंकि जनरली ये होता है कि जब हम दूसरों को देखते हैं या फिर दे देखते हैं कि दूसरे हमसे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो इससे हमारा स्ट्रेस बढ़ता है, हमारे ऊपर प्रेशर आता है कि हमें भी अच्छा परफॉर्म करना है, हमें भी उसकी तरह परफॉर्म करना है, हमें उससे आगे निकलना है। इसमें ये होता है कि आपके ऊपर एक प्रेशर आ जाता है कि आपको किसी भी ना किसी तरीके से उससे बेटर, अगले बंदे से बेटर परफॉर्म करना है। लेकिन अगर आप दूसरों से कंपेयर करना छोड़ दें और अगर आप ये देखें कि मुझे खुद से कंपेयर करना है और मैंने जो कल टारगेट अचीव किया था मुझे उससे ज्यादा टारगेट अचीव करना है, ऐसे केसेस में आप बिल्कुल स्ट्रेस फ्री रहते हैं, आप पे कोई प्रेशर नहीं रहता। आपको बस ये पता होता है कि मुझे हार्डवर्क करना है, मुझे किसी ना किसी तरीके से अपने इस काम को पूरा करना है, इसमें अपने हंड्रेड परसेंट देना है और जितना हो सके पहले से अच्छा करना है। तो इससे ये होता है कि आप हमेशा कॉन्सेंट्रेट रहते हैं अपने काम पे, आपका एम क्लियर होता है कि मुझे ये करना है। तो इसका बेनिफिट ये है कि आप एक फोकस्ड पर्सन बन जाते हैं, आपको पता होता है कि मैं कल क्या था, मैं आज क्या हूं और मुझे फ्यूचर में क्या करना है। ये था हमारा बेनिफिट नंबर थ्री। अब हम देखते हैं benefit number four. Benefit number four is become fearless. जैसे कि मैंने आपको पहले एग्जाम्पल दिया था कि जब हमें कोई सब्जेक्ट टफ लगता है तो जनरली हम हमेशा उसे लास्ट में पढ़ना प्रेफर करते हैं या फिर हम हमेशा अपनी वीकनेसेस से दूर भागते रहते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप अपने अंदर ये प्रैक्टिस डेवलप करते हैं कि मुझे अपनी वीकनेसेस को आइडेंटिफाई करना है, अपनी वीकनेसेस पे वर्क करना है, तो ऐसे केसेस में आप फियरलेस हो जाते हैं। बजाय अपने वीकनेसेस से दूर भागने की, आप उसे एज अ चैलेंज लेते हैं कि नहीं, मुझे अपनी इस वीकनेस को अपनी स्ट्रेंथ में बदलना है। मुझे अगर ये सब्जेक्ट टफ लगता है तो मुझे उस पर इतनी मेहनत करनी है कि ये मेरा सबसे इजी सब्जेक्ट बन जाए और इस पे मैं सबसे ज्यादा अच्छा परफॉर्म करूं। तो अगर आप इस प्रैक्टिस को अडॉप्ट कर लेते हैं कि मुझे अपने आप को बेटर बनाना है, मुझे अपने आप से कंपेयर करना है, मुझे अपने आप से कम्पीट करना है, तो ऐसे केसेस में आप फियरलेस हो जाते हैं। और सपोज लाइफ के किसी भी स्टेज में अगर आप ये कर लेते हैं कि जब आप अपनी वीकनेसेस को अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर लेते हैं तो आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ जाता है कि आप लाइफ में किसी भी प्रॉब्लम से नहीं डरते हैं। अगर आपकी लाइफ में कोई भी ऐसी सिचुएशन आती है जिसमें आप ये सोचें कि आप नहीं कर सकते, तो आप ये सोचते हैं कि नहीं, मैंने पहले भी ऐसा किया है, मैंने पहले भी अपनी वीकनेस को अपनी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट किया है और मैं इस बार भी ऐसा करके दिखाऊंगा। आपका एटीट्यूड इतना ज्यादा पॉजिटिव हो जाता है, आप इतने ज्यादा फियरलेस हो जाते हैं कि लाइफ के किसी भी स्टेज में आपको किसी भी प्रॉब्लम में डर नहीं लगता है। इन शॉर्ट, आप एक फाइटर बन जाते हैं। तो ये था आपका बेनिफिट नंबर फोर। Now अब हम देखते हैं benefit number five. Benefit number five is become successful in personal and professional life. Friends, आप सबके लिए सक्सेसफुल होने का मतलब क्या है? क्या आपके लिए सक्सेसफुल होने का मतलब यही है कि आप एक हाईली पोजीशन पे है, या फिर आपकी सैलरी बहुत ज़्यादा हाई है, आपने अपने ड्रीम को अचीव कर लिया है, या फिर आपने अपने फ्यूचर को पूरी तरीके से सिक्योर कर लिया है? जी नहीं, सक्सेसफुल होने का मतलब ये है कि आप अपने लाइफ को कितने अच्छे से, कितने खुले दिल से एंजॉय कर रहे हैं, आप अपनी लाइफ में कितने ज़्यादा खुश हैं, या फिर आप अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को कितनी अच्छी तरीके से मैनेज करते हैं या बैलेंस्ड रखते हैं। फ्रेंड्स, जनरली मैंने ये नोटिस किया है कि हम में से बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनकी पर्सनल एंड प्रोफेशनल दोनों ही लाइफ बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हैं, but still they are not happy just because कि उनका जो ध्यान है हमेशा दूसरों की लाइफ पे रहता है। हमें हमेशा दूसरों की लाइफ अपनी लाइफ से ज़्यादा बेटर लगती है, इसीलिए हम कभी भी अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाते हैं, कभी भी हम अपनी लाइफ में खुश नहीं रह पाते हैं और हम अपने अंदर एक जेलसी की फीलिंग डेवलप करते जाते हैं, हमेशा स्ट्रेस में रहते हैं, जिसकी वजह से हम अपनी लाइफ में कभी भी हैप्पी नहीं रह पाते, अपनी लाइफ को ठीक तरीके से एंजॉय नहीं कर पाते हैं। लेकिन अगर आप अपने आप को दूसरों से कंपेयर करना छोड़ दें और आप दूसरों से कंपेयर करने की बजाय अगर आप अपने आप को हमेशा खुद से कंपेयर करेंगे तो आपको अपने आप में एक प्राउड की फीलिंग होगी, क्योंकि आपका ध्यान सिर्फ इसी बात पर रहेगा कि आप पास्ट में क्या थे और आपने अपने पास्ट से लेकर अपने प्रेजेंट को कितना अच्छा बनाया है, कितनी हार्डवर्क की है, कितनी अचीवमेंट्स की है, बजाय ये सोचने की कि दूसरों ने क्या क्या किया है अपनी लाइफ में और दूसरों ने क्या क्या अचीव किया है। इसकी जगह पर आपका ध्यान जो रहेगा वो हमेशा अपनी अचीवमेंट्स पे ही रहेगा। तो ये थी आपकी बेनिफिट नंबर फाइव। अब हम देखते हैं benefit number six.
Benefit number six is become better person. Friends, अगर आप इस प्रैक्टिस को अपने अंदर बिल्ड कर लेते हैं, अगर इस क्वालिटी को आप अपने अंदर अडॉप्ट कर लेते हैं, तो डेफिनेटली ये क्वालिटी आपको बेटर पर्सन बनने में ज़रूर हेल्प करेगी। फ्रेंड्स, हम जैसा सोचते हैं, जैसा फील करते हैं, वैसी ही क्वालिटीज़ हमारे अंदर डेवलप होने लग जाती है, हम वैसे ही पर्सन बनने लगते हैं। सो, अगर आप हमेशा अपने आप को दूसरों से कंपेयर करते रहेंगे तो आपके अंदर जेलेसी की फीलिंग डेवलप होती रहेगी, आपके अंदर हमेशा नेगेटिविटी इंक्रीज होती जाएगी। बजाय आप अपनी कमियों पर ध्यान देने के हमेशा दूसरों की कमियों पर ध्यान देंगे, दूसरों को पॉइंट आउट करते जाएंगे और अपनी कमियों को इग्नोर करते जाएंगे। लेकिन अगर आप अपने अंदर ऐसी क्वालिटी लाने में कामयाब हो जाते हैं जिसमें आप अपने आप को अपने आप से कंपेयर करते हैं या फिर आपका जो कंपटीशन रहता है वो हमेशा खुद से रहता है, तो ऐसे में आपकी जो थिंकिंग रहेगी हमेशा पॉजिटिव रहेगी, आप हमेशा कॉन्फिडेंट रहेंगे, आपके मन में किसी के लिए भी जेलसी नहीं रहेगी, आप हमेशा हैप्पी रहेंगे, जिससे आपको बेटर पर्सन बनने में हेल्प मिलेगी। हमेशा एक बात ध्यान में रखिएगा कि सक्सेसफुल होने का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि आप कितनी ज़्यादा सैलरी अर्न कर रहे हैं या आप किस पोजीशन पे हैं, बल्कि असली सक्सेस इस बात पर होती है कि आप अपने आप को कितना बेटर पर्सन बना सकते हैं या फिर आप अपने आप का कितना बेटर वर्जन क्रिएट कर सकते हैं और आप अपनी लाइफ को किस तरीके से इंजॉय करते हैं और आप अपने लाइफ में किस तरीके से हैप्पी रहते हैं और साथ ही साथ आप दूसरे लोगों को किस तरीके से ट्रीट करते हैं। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.